स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और आपके बोर्ड एग्जाम क्लास 12 के जो होने वाला है उस बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जो कि क्लास 12 इंग्लिश वाले विद्यार्थी का लगभग लगभग अभी तक हम आपकी क्लास 12 इंग्लिश के बुक से पूरे के पूरे छः चैप्टर समाप्त कर दिए। और आज के इस वीडियो में हम लोग पूरे सातवें चैप्टर का short summary प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके बहुत ही इत्मीनान से समझने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए और बिना कुछ बात किए और बिना कुछ कहे समझे और वीडियो को पूरे एनर्जी के साथ शुरू करते हैं, क्योंकि हम ज़्यादा समय लेंगे तो आप कहेंगे कि सर आप समय बहुत ज़्यादा लेते हैं। तो कुल मिला जुला करके आज का जो हमारा लेसन है वो सातवां lesson a child is born, जिसको हिंदी में कहते हैं क्या चीज़, एक बच्चे का जन्म। यहाँ पर अगर बात करें कि a_child is born नामक जो चैप्टर है वो ऐसे है कि स्पीच है, तो यह एक ऐसे है। पहला यहीं पर ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाता है। और दूसरा बात कि अगर इसके राइटर की बात करें तो germain_greer इसके राइटर हैं। और बात करते हैं कि ये मेल है कि फीमेल, चूंकि देखिए अक्सर क्या होता है ना, ऑस्ट्रेलियन हो चाहे अमेरिकन हो, उसका नाम ही समझ में नहीं आता है, समझ में ही नहीं आता है कि वो मेल है कि फीमेल है। तो मैं यहाँ लिख दिया हूँ कि फीमेल ऑस्ट्रेलियन राइटर हैं, जिनकी जन्म की बात करें तो 29 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस, और इनकी मृत्यु कभी ऑब्जेक्टिव में नहीं आ सकता है क्योंकि इनका मृत्यु ज्ञात नहीं है, इसलिए ये 85 साल की उम्र में ही ये बेचारे राम के प्यारे हो गई, ठीक है ना। अब बात करते हैं इसके summary की, ठीक है ना, इसके short summary की, क्योंकि क्या है ना कि a_child is born नामक चैप्टर से भी आपसे summary पूछ लेता है और सबसे ज़्यादा ये फेमस चैप्टर रहा है और अब तक के लगभग 2-3 साल से ये पूछते आ रहा है कि a_child is born नामक चैप्टर से आप short summary लिखिए, आपको 5 नंबर दे दिए जाएंगे। और short summary कितने शब्दों में लिखा जाता है, तो 100 से 120 शब्दों में लिखा जाता है। तो यहाँ पर देखिएगा, मैं summary बहुत इत्मीनान से समझा रहा हूँ। देखिए मैं मानता हूँ कि आप कहीं से पढ़ लिए होंगे, it doesn't matter to that, but यहाँ से जो आप पढ़ेंगे ना पूरा परमानेंट दिमाग में फिट हो जाने वाला है और आप कभी भूलेंगे नहीं, दूसरों को भी आप आसानी से पढ़ा सकेंगे और समझा सकेंगे कि आखिर इस चैप्टर की खासियत क्या थी, उसका संक्षेपण करना बहुत आपके लिए आसान हो जाएगा। सुनिएगा ध्यान से summary, ठीक है ना। कितने शब्दों में लिखना पड़ता है, 100 से 120, और मैं आपको यहाँ पर 100 से 120 नहीं बल्कि 150 शब्दों तक लिखकर समझाएंगे और आप 100 से 120 में ही लिख देंगे, आपको पूरा का पूरा 5 नंबर मिल जाएगा। a_child is born, एक बच्चे का जन्म, is an essay, या एक निबंध है, ये तो पहले दर्शाना जरूरी है। Which was taken from her book, a which was, ए सबसे पहला बात तो यहाँ पर लिख दीजिएगा which was written, ठीक है ना, which was written, ठीक है ना, बाई, ठीक है ना, germain_greer, ये पहले लिख दीजिएगा, female Australian writer germain_greer। देखिएगा मैं यहाँ पर भले ही छोड़ दिया हूँ बट लिखिएगा जरूर। a_child is born is an essay, यह एक निबंध है, which was written by female Australian writer germain_greer, ठीक है ना, जो female Australian writer germain_greer के द्वारा लिखा गया, ठीक है ना। और दिस, ठीक है ना, essay is taken from her book, और उनकी किताब से इस निबंध को लिया गया है। उन किताब का नाम क्या है? Sex and destiny the politics and human fertility, यानी उनकी किताब का नाम है the sex and destiny the politics and human fertility. This essay was written by a famous feminist writer germain greer. और ये जो निबंध लिखा गया है वो किसके द्वारा लिखा गया है? फेमस यानी बहुत ही प्रसिद्ध स्त्री लेखिका germain greer के द्वारा। शी अट्रैक्टेड अस, माने जो germain greer है वो हम लोग को ध्यान आकर्षित किए, ठीक है ना, on the birth of a child in the society, समाज में जन्मे बच्चों के ऊपर, ठीक है ना। शी यानी कि germain greer की बात हो रही है। germain greer सेज that, कहती हैं कि a pregnant woman of the west society, यानी कि एक प्रसव महिला, प्रसव महिला उसी को बोला जाता है जो प्रेग्नेंट है, एक प्रसव महिला जो पश्चिमी सभ्यता से बिलोंग करती है, यानी पश्चिमी समाज से बिलोंग करती है, does not feel herself alone, वो कभी अपने आप को अकेला महसूस नहीं करती हैं। ये इस निबंध में लिखती हैं और कहती हैं। वाइल शी प्रेग्नेंट, जब वो प्रेग्नेंट रहती है, because क्योंकि, ठीक है ना, इन द वेस्टर्न सोसाइटी, पश्चिमी सभ्यता में यानी पश्चिमी समाज में, the pregnant mom gets too much respect, जो प्रसव महिला होती है, जो प्रसव माँ होती है, जो प्रेग्नेंट माँ होती है ना, उनको बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट दिए जाते हैं, ठीक है ना, बाय हर फैमिली, उनके परिवार के द्वारा, उनके मान के चलिए कि फैमिली के द्वारा, मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स यानी परिवार के सदस्य के द्वारा, एंड और अदर, और दूसरे के द्वारा भी दिया जाता है। मालूम चलता है ना कि ये महिला प्रेग्नेंट है तो उसको बहुत बढ़िया से सब लोग जो है ना प्यार से बात करता है, बहुत अच्छा बात है, ठीक है ना, कि आप एक संतान का जन्म देने वाली हैं। तो सोचिए वैसे प्रसव महिला को बहुत ज़्यादा वेस्टर्न सोसाइटी में उनको इज्जत और बहुत ही ज़्यादा सम्मान दिया जाता है। इन द ट्रेडिशनल, सुनिएगा, इन ट्रेडिशनल वेस्टर्न सोसाइटी, जो परंपराओं से चलने वाले जो पश्चिमी सभ्यता थी, ठीक है ना, mom is called by the name of her first child after child birth. पता है जब मॉम के बच्चे हो जाते थे तो उनके पहले बच्चे के नाम से उन ब-, उन माँ को पुकारा जाता था। जैसे सपोज मान के चलिए कि कोई मॉम है जिनके मान के चलिए कि पेट से पहला संतान या संतति का जन्म हो रहा है, मान के चलिए लड़का हुआ, ठीक है ना, मान के चलिए रोहन नाम का लड़का हो गया, सपोज मान के चलिए हम बाद में भले एक महीना दो महीने बाद उसका नामकरण करते हैं, लेकिन मान के चलिए कि, अ, क्या होता है ना कि एक छठियार उसको बोला जाता है अपने देहात की भाषा में, जो छः दिन या सात दिन के बाद जो है ना, अ, माँ जो है उस बच्चे को नहला धुला करके और कपड़े पहन पहनाती है, तो उस वक्त उसका नाम भी रखा जाता है। तो वेस्टर्न सोसाइटी में वो चीज़ पढ़ना भी है जो मैं आपको बताऊंगा। तो पता है जब पहना ओढ़ा करके नया कपड़ा मतलब वस्त्र उसके ऊपर चढ़ाया जाता है तो उसका उसी समय नामकरण भी किया जाता है, और उसी दौरान उस माँ को, ठीक है ना, उस बच्चे के पहले संतान या संतति के जो बच्चे हैं, मान के चलिए उस माँ के पहला संतान और संतति है, उसी बच्चे के नाम से उस माँ को पुकारा जाता है। सपोज मान के चलिए रोहन नाम का लड़का है तो बोला जाता है रोहन की माँ, ठीक है ना। और मान के चलिए कि सीता की नाम की, माने मान के चलिए लड़की अगर हुई है तो उसका नाम अगर सीता पड़ गया तो कहा जाएगा कि सीता की माँ। यानी कि कुल मिला जुला करके संतान और संतति में लड़का और लड़की में कोई भी पैदा होता है, पहले जिस जो पैदा होता है ना उसी के नाम से उस माँ को पुकारा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये लिखा है कि mom is called by the name of her first child after child birth, यानी उस माँ को उस पहले बच्चे के नाम से, ठीक है ना, उस माँ को पुकारा जाता है। The newly born infant is taken care of by all the members. जो नया बच्चा जन्म लेता है ना तो उसको सभी सदस्यों के द्वारा, परिवार के ऑफ सोसाइटी और समाज के, परिवार के और समाज के सभी सदस्यों के द्वारा उसका देखभाल किया जाता है। सो, इसलिए so at last the permission is given by Bobby's mom to go to her mother's house. इसीलिए पता है, मतलब अंत में उस बच्चे की माँ को परमिशन दिया जाता है, बॉयज़ मॉम यानी बच्चे की माँ को परमिशन दिया जाता है to go to her mother's house, उसको अपने मायके जाने के लिए कहा जाता है। जब मान के चलिए कि प्रसव महिला हो जाती है ना, तो उस बच्चे की माँ को बोला जाता है कि अब तुम अपने मायके चल जाओ। कब चले जाओ? तो for the last 3 month of her pregnancy of the baby's life for her for better care, यानी कि बेबीज़ के अच्छे केयर के लिए सबसे पहले बच्चे की जब जन्म होती है ना, तो अंतिम 3 महीना जब बच्चा रहता है ना, तो उस बच्चे की माँ को, उस प्रसव महिला को, उस प्रेग्नेंट वुमेन को उसके माई के यानी उसके माँ के घर भेज दिया जाता है और कहा जाता है कि तुम 3 महीना वहीं पर आना और वहीं पर तुम्हारा बच्चा होगा और वहीं पर ही तुम्हारा जो है ना बढ़िया से बच्चे की देखभाल और केयर और तुम्हारा भी केयर खूब बढ़िया से होगा, ठीक है ना। तो ये वेस्टर्न सोसाइटी का ये बहुत बड़ी क्या है, कहीं ना कहीं से एक क्वालिटी है, ठीक है ना। So western society are respected and praise too much for their courage. तो इसीलिए वेस्टर्न सोसाइटी यानी कि जो पश्चिमी सब समाज है, जो पश्चिमी सभ्यता है, उसको रेस्पेक्ट किया जाता है और उसको कहीं ना कहीं से इस काम को लेकर के पूजा जाता है और उनको उत्साहित किया जाता है। तो यहाँ तक आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ताकि हम नेक्स्ट पैराग्राफ को भी अच्छे ढंग से समझा सके और बहुत ही कम समय में मैं आपको नेक्स्ट पैराग्राफ भी समझा करके इस पूरे चैप्टर का एंड करने वाले हैं। तो यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को भी प्रत्येक लाइन हिंदी में करके उसको समझ लेते हैं।
तो चलिए बिना देर किया हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को समझकर इस चैप्टर का द एंड करते हैं। बहुत ही अच्छे ढंग से समझना है, सुनिएगा ध्यान से। At the time of child birth, जब बच्चे की जन्म होती है, सेलिब्रेटेड एज ए सेरेमनी, पूरे उत्सव के तौर पर मनाया जाता है। मेनी पीपुल, बहुत सारे लोग अटेंड दिस पार्टी, और इस पार्टी में क्या होते हैं, अटेंड होते हैं, उपस्थित होते हैं, विथ सम गिफ्ट्स, कुछ गिफ्ट के साथ, टू सी द चाइल्ड, उस बच्चे को देखने के लिए, and to congratulates that mom, और उस माँ को कॉन्ग्रेचुलेशन, बधाई देने के लिए कि ऐसे संतान और संतति का उन्होंने अच्छे ढंग से जन्म दिया। While in the modern western, जबकि अब मॉडर्न वेस्टर्न की बात करें, आधुनिक सभ्यता की बात करें, मॉडर्न सोसाइटी की, तो pregnant woman is cared herself under the guidance of nurse. और आज की जो अभी आधुनिक जो हमारा सभ्यता चल रही है, आधुनिक जो समाज चल रहा है, आज के पश्चिम सभ्यता की अगर बात किया जाए, आज की जो मॉडर्न जो पश्चिमी सभ्यता की हाल जो चल रहा है, वो कहीं ना कहीं से उस प्रसव महिला को अपने खुद का केयर करना पड़ रहा है under the guidance of nurses and doctors, यानी नर्स और डॉक्टर की सलाह से उनको अपने आप को देखभाल करना पड़ रहा है। Child is only born to fulfil the needs of parents, बच्चे का सिर्फ और सिर्फ माता पिता की ज़रूरत को पूरा करने के तौर पर पैदा किया जा रहा है। So the modern pregnant woman has to bear pregnant, जो आज के मतलब मान के चलिए कि जो आधुनिक महिला है, आधुनिक प्रसव महिला है, उनको सिर्फ और सिर्फ बच्चे को जन्म देना पड़ता है। All the pains during child birth and child rearing, पूरे दर्द के साथ उन्हें जीना पड़ता है, दर्द के साथ उस बच्चे को मतलब जो है ना, अ, पालन पोषण करना पड़ता है, ठीक है। नाउ एडेज, आजकल की बात करें तो there is no such system in modern western society. आज के अगर आधुनिक की बात करें तो पहले की तरह अब कुछ भी नहीं रहा, अभी जो मॉडर्न चल रहा है इज़ फार बेटर देन, अब अगर बात करें तो is far better than modern society, यानी कि जो modern society is far better than, क्या हुआ, एक मिनट रुक जाइए, यहाँ पर क्या है, there is no such system in the modern society. अभी जिस तरीके से सिस्टम चाहिए, ठीक है ना, पहले के अपे-, अपेक्षा, पहले के अगर in the comparison of before, अगर पहले की बात करें तो पहले की अपेक्षा अभी जो मॉडर्न वेस्टर्न सोसाइटी है वो काफ़ी बिगड़ चुका है। एक महिला जो प्रसव है, जो जिसके, अ, पेट में बच्चा पल रहा है, उसको सेल्फ केयरिंग करना पड़ रहा है, डॉक्टर और नर्सेस के गाइडेंस से उसको अपने बच्चे का पालन पोषण करना पड़ रहा है, ठीक है ना। इसीलिए तो कहा जा रहा है इज फार बेटर देन, ठीक है ना, क्या जी, वेस्टर्न, यहाँ पर लिख दीजिए western, western society is far better than modern society in the matter of child birth and child care. यहाँ पर वेस्टर्न छूट गया है। Western हेंस, हेंस करके लिख दीजिएगा या सो करके, सो या हेंस करके लिख दीजिएगा, सो या हेंस करके लिख दीजिएगा, सो या hence western society is far better than modern society in the matter of child birth and child care. इसलिए अभी जो है ना, जो पहले के जो सोसाइटी था वेस्टर्न सोसाइटी, वो आज के मॉडर्न सोसाइटी से, ठीक है ना, काफ़ी अच्छा था। किस मामले में? तो बच्चे के केयर और उसके माने जन्म दिलाने के तौर पर। तो ये रहा आपका पूरा का पूरा ये सात चैप्टर जो कि a_child_is_born नामक चैप्टर। उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा और किसी भी प्रकार की अगर दिक्कत हो रही है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। और उम्मीद करते हैं कि जो कुछ भी मैंने समझाया, समझने के बाद आप अपने तक ना रख करके बल्कि दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अच्छा लगे तो अंत में मैं कहना चाहूँगा, चूँकि स्टार्टिंग में मुझे याद नहीं आया, तो अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करके जाना है और समझ में आया तो कमेंट करके जाना है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है ताकि रोज़ का वीडियो का अपलोड होने के बाद नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।